नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel exam tricky में, जहां पर दोस्तों आज हम बात करेंगे दिव्यांगता किन किन कारणों से होती है और दिव्यांगता की रोकथाम हम कैसे कर सकते हैं। आप सभी को पता है कि बच्चों में आपको मोस्टली मानसिक मंदता, दृष्टिबाधिता, श्रवण बाधिता, प्रमस्तिष्कीय पक्षाघात, बच्चा स्वलीन, चलन दिव्यांगता से ग्रसित, हीमोफीलिया, थैलेसीमिया, बहुत सारे ऐसे 21 प्रकार की जो दिव्यांगताएं हैं, लगभग 21 प्रकार की दिव्यांगताएं आरपीडब्ल्यूडी के अनुसार, आरपीडब्ल्यूडी एक्ट कब आया? 2016 में। तो इसके अनुसार आप जितने भी दिव्यांगताएं देखते हैं कि किन कारणों से आखिरकार दिव्यांगता होती है और हम इसकी रोकथाम या बचाव कैसे कर सकते हैं। तो इसी के साथ में हम शुरू करते हैं आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है, हमारा चैनल अच्छा लगता है, प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और शेयर करना आप सभी का उत्तरदायित्व तो है। अगर आपको यहाँ पर वीडियोस मिल रही हैं तो आप अपने सभी मित्रों के पास में वीडियो को शेयर कीजिए, क्योंकि आप सभी ने कहावत सुनी है कि गुरु से कपट और मित्र से चोरी कभी नहीं करनी चाहिए। तो इसी के साथ में हम शुरू करते हैं आज की वीडियो, जिसमें हम सबसे पहले जानेंगे विकलांगता के कारणों को। आखिरकार किन किन कारणों से विकलांगता होती है या दिव्यांगता होती है। तो मैंने इसकी चर्चा जब मैंने अभी प्रमस्तिष्कीय पक्षाघात सीपी की वीडियो, सेरेब्रल पाल्सी की वीडियो जो अपलोड की थी, वहाँ पर भी थोड़ी-थोड़ी चर्चा की थी, लेकिन <clears throat> यहाँ पर हम बहुत विस्तृत रूप से इसको चर्चित करेंगे, जानेंगे। सबसे पहला कारण आपका है गर्भावस्था के पूर्व के कारण। गर्भावस्था के पूर्व के कारण और जब माँ ने गर्भ धारण कर लिया है तब, और जन्म के समय के कारण, ये तीन प्रकार से आपको देखने को मिलती है दिव्यांगता। इन तीन कारणों से आपको दिव्यांगता देखने को मिलती है और ये तीन कारण, इनके अंतर्गत कौन-कौन से कारण आते हैं अब हम जान लेते हैं। सबसे पहले आपका गर्भधारण से पूर्व के कारण। गर्भधारण से पूर्व के कारण यानी कि माँ ने अभी गर्भधारण नहीं किया है, उसके पहले उसमें कौन-कौन सी कमियां हैं या दोष हैं जिसके कारण से दिव्यांगता आपको देखने को मिलती है। <clears throat> तो सबसे पहले यह बात कि नज़दीकी जो रिश्ता है उसमें शादी होना, नज़दीकी रिश्ते में शादी होना, आप देखते होंगे मोस्टली कि शादियां जो होती हैं दूर से ही की जाती हैं, यानी कि दूर के रिश्ते में ही की जाती है, नज़दीकी रिश्ते में शादी नहीं की जाती है। कारण, कुछ जो हिंदू धर्म के लोग होते हैं ये मानते हैं कि गोत्र मिलाया जाता है या ये सब कुछ मिलाया जाता है और बताते हैं कि हाँ इस गोत्र के आप हैं या कुछ भी अपना मिलाया जाता है, तो उसमें क्या कहा जाता है कि आप नज़दीकी रिश्ता बन रहा है, इसमें जो गुण है वो सही से नहीं मिल रहे। कारण ये होता है कि नज़दीकी रिश्ता नहीं होना चाहिए, और अगर नज़दीकी रिश्ते में शादी होती है तो कारण बताया गया है कि ये एक कारण हो सकता है कि जिससे बच्चा दिव्यांग या जो भी खास करके मानसिक मंदता या और जो दिव्यांगता है वो देखने को मिल सकती है। पहली बात। दूसरी बात, माँ का उम्र में कम या ज़्यादा होना, यानी कि अगर बहुत डिफरेंस है, माता की उम्र ज़्यादा है अगर पिता से बहुत ज़्यादा, पिता से पिता से बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा अगर है माता की उम्र, तो भी दिव्यांगता देखने को मिल सकती है। और अगर पिता की उम्र बहुत ज़्यादा है और माता की उम्र बहुत कम है, यानी कि अभी तक वो परिपक्व भी नहीं है, तो भी देखने को मिल सकती है दिव्यांगता। दूसरा क्या है, कुपोषण या स्वास्थ्य का खराब होना। मान लीजिए <clears throat> कि माता का स्वास्थ्य खराब रहता है और माता में कह सकते हैं कि खून की कमी है, आयोडीन की कमी है, लोहे की कमी है, आयरन की कह सकते हो, तो ये जो कमियाँ हैं, अगर ये कमियाँ माता के अंदर हैं, माता कुपोषित है, तो इससे भी बच्चे पर प्रभाव पड़ेगा, इससे भी भ्रूण पर प्रभाव पड़ेगा और बच्चा जो है वो मानसिक मंदित या और भी कोई दिव्यांगताएँ जो हैं वो हो सकती हैं। तीसरा आपका क्या है, मादक पदार्थों का सेवन। अब इसमें मादक पदार्थों के सेवन में पिता का भी मादक पदार्थ का सेवन करना, खास करके पिता के बाद में माता का भी मादक पदार्थ का सेवन करना, यानी कि अगर माता भी दारू पी रही है, माता भी सिगरेट को सुलगा रही है, बीड़ी सुलगा रही है, तो इससे भी बच्चे पर प्रभाव पड़ता है और बच्चा दिव्यांग हो सकता है। नेक्स्ट है आपका आनुवांशिकता या वंशानुक्रम। आपने जापान का किस्सा सुना ही होगा, सभी को पता है, जब वहाँ पर बम फेंका गया। उसके बाद से देखते हैं अभी भी उस क्षेत्र का जो हिरोशिमा और नागासाकी वाला हुआ था, तो वहाँ पर जो लोग अपंग हो गए थे, जो लोग शारीरिक दिव्यांगता से ग्रसित हो गए थे, उनके बच्चे भी कई पुश्ती तक जो हैं उसका शिकार बने हुए हैं। तो कहने को हम देख सकते हैं कि यही कारण है वंशानुगत या अनुवांशिकता का। कोई ऐसा कारण ना हो जिससे कि मालूम हुआ कि दो पीढ़ी पहले या तीन पीढ़ी पहले हमारे यहाँ मांसपेशीय दुर्विकार, यानी कि जो मांसपेशी से संबंधित जो दिव्यांगता थी वो थी, हो सकता है कि वो बाद में फिर से वंशानुक्रम या आनुवांशिकता के उससे लौट आए। तो ये भी कारण होते हैं जिससे कि आनुवांशिकता या जो कह सकते हैं वंशानुक्रम में भी बच्चा दिव्यांग हो सकता है। नेक्स्ट आपका है गर्भधारण के समय के कारण। अब गर्भधारण के समय क्या-क्या हो सकता है? गर्भधारण के समय यहां पर आप देख सकते हैं कि गर्भवती महिला को तीन महीने में संक्रमण ना होना, यानी कि जो प्रथम तीन महीने हैं उसमें संक्रमण ना होना, किसी भी प्रकार का संक्रमण ना होना, चाहे वो खसरा हो, चाहे वो टीबी हो, चाहे वो अधिक बहुत तेज ज्वर हो, जिससे कि बालक के मस्तिष्क पर प्रभाव पड़े। और अगर बालक के मस्तिष्क पर प्रभाव पड़ता है तो बच्चा मानसिक मंदित या और भी कोई दिव्यांगताएं हैं जो वो हो सकती हैं। आपको पता है कि नौ माह और दस दिन का समय लगता है बच्चे को माँ के गर्भ में, ठीक है। <clears throat> आगे हम जानते हैं गर्भावस्था में माता का उच्च रक्तचाप या मधुमेह या निम्न रक्तचाप या रक्त की कमी। देखिए सभी चीज़ें आ गई। अगर बीपी हाई है, अगर बीपी लो है, अगर मधुमेह है यानी कि डायबिटीज़ है, या हम कह सकते हैं रक्त की कमी है, तो भी बच्चा दिव्यांग हो सकता है। बहुत ही अच्छा और सरल टॉपिक है, अगर आप इसको देख रहे हैं तो बस आपको ये टॉपिक बहुत अच्छे से तैयार हो जाएगा। और चाहे वो प्रैक्टिकल हो और चाहे आपका एग्ज़ाम हो, दोनों जगह पर ये टॉपिक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। प्रैक्टिकल में भी आपसे एग्जामिनर जो आएगा आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है, क्योंकि नींव ही यही है, ठीक है। तो अब हम जानते हैं चोट लगने पर, भारी सामान उठाने पर, यानी कि माता के चोट लगने पर, और अगर माता बहुत भारी सामान उठा रही है तो इस पर भी दिव्यांगता देखने को मिल सकती है। बिना डॉक्टर की सलाह के दवाई का सेवन करना, अगर माता बिना डॉक्टर की सलाह के दवाई ले रही है तो इसमें भी दिव्यांगता देखने को मिल सकती है। गर्भवती स्त्री का मद, स्त्री का मदिरा और धूम्रपान का सेवन, अभी आपको मैंने बताया। बार बार एक्सरे करवाना, बार बार एक्सरे करवाना ये भी दिव्यांगता का कारण हो सकता है। और पोषाहार की कमी, आप देखते हैं आंगनवाड़ी केंद्रों पर माताओं के लिए पोषाहार आता है, पोषाहार आता है और उनका पूरा ध्यान रखने के लिए उनको वो दिया भी जाता है। तो इसलिए सरकार देती है जिससे कि माताओं में पोषाहार की कमी ना रहे, बिल्कुल भी ना रहे। इतना बात आपको ध्यान रखना है। अब हम जानते हैं जन्म के समय के कारण और जन्म के बाद के कारण। जन्म के समय मैंने आपको बताया था, जब सीपी पढ़ाई थी तभी आपको बताया था कि बच्चे का रोना बहुत ज़रूरी है। बच्चे का रोना बहुत ज़रूरी है जिससे कि ऑक्सीजन की जो कमी है वो पूरी हो जाती है। और जो वातावरण होना चाहिए, वातावरण होना चाहिए बच्चे के आसपास का, वो दूषित नहीं होना चाहिए, वो दूषित नहीं होना चाहिए। अगर माँ का अधिक खून बह रहा है तो भी दिव्यांगता देखने को मिल सकती है। अत्यधिक वजन ना होने पर, यानी कि जो बच्चा है उसका वजन मानक के अनुसार कम है तो भी दिव्यांगता देखने को मिल सकती है। ठीक है, अगर माँ बेहोश हो गई है तब भी दिव्यांगता देखने को मिल सकती है। लंबे समय से प्रसव पीड़ा होने के कारण, यानी कि प्रसव में लंबे समय से पीड़ा हो रही है जिसके कारण भी आपको दिव्यांगता देखने को मिल सकती है। इसके बाद में हम कारण जानते हैं जन्म के बाद के कारण। देखिए, जन्म के बाद बच्चा लगभग जीवन के दो वर्षों तक, जो जीवन का दो वर्ष है उसमें बच्चा कुपोषित नहीं होना चाहिए। ठीक है, बार बार बच्चा गिरना नहीं चाहिए, गिरना नहीं चाहिए, या सर के बल हो कैसे भी हो, कुल मिला के बार बार बच्चा गिरना नहीं चाहिए। जो दवाइयाँ हैं वो भी समय से और डॉक्टर की सलाह से ले देनी चाहिए बच्चे को, क्योंकि अब बच्चे को बचाना है। इसके बाद में यदि बच्चे के बार बार मिर्गी का दौरा आ रहा है तो भी, और समय समय पर टीकाकरण बहुत इंपॉर्टेंट होता है। टीकाकरण बहुत ही इंपॉर्टेंट, चाहे वो आपका बीसीजी का टीका हो, डीपीटी का टीका हो, काली खांसी, खसरा, जो भी टीके लगते हैं, पोलियो का टीका भी, इनफैक्ट पोलियो का टीका भी आप सभी को पता है, आप सभी ने पिया होगा, मैंने भी पिया था पोलियो का टीका भी। तो ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है दो बूंद जिंदगी की। अब हम जानते हैं रोकथाम को, कि प्राथमिक स्तर पर कैसे हम रोकथाम कर सकते हैं, द्वितीयक स्तर पर कैसे हम रोकथाम कर सकते हैं और तृतीयक स्तर पर हम कैसे बच्चे की रोकथाम कर सकते हैं जिससे कि बच्चा दिव्यांगता से बच जाए, दिव्यांगता से बचे। कैसे रोकथाम कर सकते हैं प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक स्तर पर, जानते हैं। अक्षमता की रोकथाम के लिए मुख्यतः तीन प्रकार हैं। हमारे देश की कुल जनसंख्या का दस प्रतिशत व्यक्ति किसी न किसी अक्षमता से ग्रसित है। यह व्यक्ति अपने परिवार व समाज के ऊपर जो है वो बोझ समझे जाते हैं। क्या बोझ समझे जाते हैं, यहाँ पर थोड़ा मिसप्रिंट है, बोझ समझे जाते हैं। रोकथाम इलाज से बेहतर उपाय है, यानी कि इलाज करने से बेहतर उपाय क्या है? अगर बच्चा दिव्यांग हो जाए तो इलाज करने से बेहतर उपाय क्या है कि हम उसको पहले ही रोक लें, उसकी रोकथाम कर लें। तो जानते हैं हम प्राथमिक स्तर की, फिर द्वितीयक स्तर की और फिर तृतीयक स्तर की। देखिए प्राथमिक स्तर की रोकथाम में आप सभी को पता है कि हमने बताया था कि निकट रिश्ते में शादी होने से दिव्यांगता हो जाती है, हो सकती है। तो यहाँ पर क्या है, हमको निकट रिश्ते में शादी नहीं करनी है। जो गर्भावस्था है वो सुरक्षित जो भी चीज़ें हैं वो हमको करना है। पौष्टिक आहार माता को देना है, संक्रमण व रोगों से माता को बचाना है, नियमित जांच करानी है, बार बार एक्सरे नहीं करवाना है, बार बार एक्सरे नहीं करवाना है, सुरक्षित प्रसव और माँ की आयु का भी बहुत ध्यान रखना है, माता की आयु का। तो ये प्राथमिक स्तर की रोकथाम है जिनको हम पहले ही देख सकते हैं। अब शादी हम निकट रिश्ते में ना करेंगे तो जो दिव्यांगता है उसका स्तर कम हो जाएगा, यानी कि दिव्यांगता होने के जो कारण हैं वो कम हो जाएंगे। जाहिर सी बात है, पौष्टिक आहार अगर माँ को देंगे तो माता अच्छी रहेगी और जो दिव्यांगता का स्तर है वो कम हो जाएगा होने का। अब हम बात करते हैं द्वितीयक रोकथाम की। देखिए द्वितीयक रोकथाम में इसके अंदर क्या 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 होता है, चिकित्सकीय इलाज कराना पड़ता है। मान लीजिए कि अगर हमने मान लीजिए कि नज़दीकी रिश्ते में शादी कर ली या हमारे वंश में, हमारे वंशानुगत या वंश में कोई ऐसा था व्यक्ति जो कह सकते हैं कि दिव्यांग था या दिव्यांगता से ग्रसित कोई भी ऐसी दिव्यांगता थी, तो हम क्या करेंगे, जेनेटिक काउंसलिंग करा लेंगे। अब जेनेटिक काउंसलिंग कराएंगे जब, तो हमको ये पता चल जाएगा कि स्तर क्या है, दिव्यांगता हो सकती है या नहीं हो सकती है, क्या हमें अभी बच्चे को जन्म देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। जो भी काउंसलर होगा वो आपको सलाह दे देगा, ठीक। तो ये करा लेना चाहिए द्वितीय रोकथाम में। अगर हमने शादी कर ली है तो ये हमको करा लेना चाहिए। क्या है, अ, तो इसके अंतर्गत चिकित्सकीय इलाज कराना पड़ता है और, और चिकित्सकीय, चिकित्सक के कारण शीघ्र पहचान बहुत आवश्यकता होती है, यानी कि शीघ्र पहचान की बहुत आवश्यकता होती है। अगर बच्चे ने जन्म ले लिया है, ठीक, बच्चे ने जन्म ले लिया तो हमें शीघ्र पहचान बहुत ज़रूरी होती है। शीघ्र पहचान, जितनी जल्दी हम पहचान करेंगे उसके बाद में हम अगर शीघ्र हस्तक्षेप करते हैं बच्चे पर, शीघ्र हस्तक्षेप करते हैं तो ये मान के चलिए कि बच्चे को हम दिव्यांगता का जो स्तर है उसको बढ़ने से रोक सकते हैं। बहुत ही जल्द इलाज हम उसको दे सकते हैं और जिससे कि जो दिव्यांगता है या विकलांगता है जो भयावह रूप लेना चाह रही थी उसको ना ले पाएगी। तो ये भी आपको द्वितीयक रोकथाम में आप कर सकते हैं। इसके बाद में हम बात करते हैं तृतीयक रोकथाम की। इसमें यह अंतिम चरण होता है जब रोग अक्षमता का रूप धारण कर लेता है। अब बच्चा अक्षम हो गया, अक्षमता का रूप धारण कर लिया, तो हम क्या करेंगे, उसको पुनर्वास की सेवाएं प्रदान करेंगे। और पुनर्वास की सेवाएं में आप सभी को पता है, बच्चे को पुनर्वास देने के लिए हम बच्चे को ट्राईसाइकिल देते हैं, हम बच्चे को बैसाखी देते हैं, हम बच्चे को आ, क्या कह सकते हैं, व्हील चेयर दे देते हैं, हम बच्चे को कैलिपर दे देते हैं, जिससे कि बच्चा अपने आप स्वयं से अपना काम करने लगे। इन सब चीज़ों का प्रयोग करते हैं। तो ये जो चीज़ें हैं आपकी, ये आपकी कही जाएंगी तृतीय रोकथाम के अंतर्गत। अब हम थोड़ा जान लेते हैं व्यापकता दर के बारे में और इसके कह सकते हैं कि जो इसका सूत्र है उसके बारे में। व्यापकता दर का सूत्र भी कभी-कभी आपसे पूछ देता है। तो व्यापकता दर, इसमें मामलों की कुल संख्या का अध्ययन होता है, यानी कि देश भर में कितने मामले हैं उसका अध्ययन होता है। और मामलों की कुल संख्या का अध्ययन, और हम कह सकते हैं कि जो भी कुल आबादी है, जो भी कुल आबादी है, जो भी कुल आबादी है या दे, देश की कितनी आबादी है, उसके बीच में हम कह सकते हैं कि जो एक निश्चित समय मिलता है उसमें, ठीक है, तो उसका अध्ययन किया जाता है। ठीक, तो कुल मामले बटे कुल आबादी, और अगर हम गुणे में सौ लगाते हैं तो हमें व्यापकता की दर पता हो जाती है कि कितने व्यक्ति थे और कितनी आबादी है, कितने पुराने मामले हैं, कितने नए मामले हुए हैं, एक वर्ष के अंदर कितना कुछ यहाँ पर आपको देखने को मिला है। तो ये आप व्यापकता दर में देख सकते हैं, लगा सकते हैं। यहाँ पर देखिए कुल आबादी इस प्रकार से आपको दी गई है एग्जाम्पल के रूप में, उदाहरण के रूप में। तो दोस्तों कैसा लगा आपको वीडियो ज़रूर बताइएगा। आपका कमेंट था आप लोगों को ये वीडियो प्रोवाइड कराई जाए, दोस्तों प्रोवाइड हो चुकी है। बने रहिएगा आपके अपने चैनल Exam Tricky पर। अगर आपको चैनल अच्छा लगा हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ नोटिफिकेशन के लिए आपको बेल आइकन पास में ही मिल जाएगा, बेल आइकन में ऑल का ऑप्शन प्रेस कर लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना ना भूलिएगा और शेयर करना आपका अधिकार है, आप शेयर कीजिए अपने सभी ग्रुपों में। धन्यवाद दोस्तों।